यह है परमार्थ आस्रम गीता भवन और स्वामी नायार मंदिर जाने का रास्ता और यह हम आपको लेके चल रहे हैं राम जूला लक्षमर जूला भी बंद चल रहा है क्योंकि उसकी एकरसी तूड़ जाने की वज़े से खतरा आ गया था इसकी वज़े से उसको भी बंद कर दिया गया है 25 दिन तक उसका काम चलेगा और हम आपको लेको चल रहे हैं यह है राम जूसा इसके पहले हम आपको गंगाजी दिखा देते हैं यह है नाज Olis अब हरण वेब सीरीज की लगवक सारी सुटिंग हरिद्वार और रिशी केस में ही हुई है और काफी अच्छी वेब सीरीज है काफी सस्पेंस भरी वेब सीरीज है यह है गंघा झी और यह राम जुला यह है उनक की रस्यां यह है राभूला की रस्यां और काफी मज्भूत रस्यांभाइश इससे कह सकते एलमुनियेन्व मोटी मोटी तार है और गंगा जीम पानी भी बढ़ गया है तो है तो चलिए लेकर है तो उपर से कुछ इस तरह का नजारा है गंगा जी इधर से मनोत्रिष यह आती है पहाड़ों से और इधर की तरफ हरिद्वार से होते विए कानपूर पटना इलहाबाद बनारस जाती है और यह है राम जूला वहाँ पे शूटिंग हुई थी वेब सीरीज एक आई थी जिसका नाम था पहरण और वहाँ से जूले की शूटिंग हुई थी और मैक्सिमम जो अपहरण है वो इसी हरिद्वार और इसी केस में शूट किया गया था इसी राम जूले पे तो हम चलके दिखाते हैं अपहरण के शूटिंग कहां से हुई थी यहां आपको यह जो नीचे ब्लॉक्स दिख रही है यह ब्लॉक्स उसमें शूट किया गया है अभी हम स्क्रीन पे उसका डाल देंगे तो यहीं से उसकी शूटिंग हुई थी उपर से इधर से वह चलके आती है जहां पे उनका किटनेप होता ह है और वहां पे वहां से वह देख रहा होता है एक्टर जो है तो बहुत यह अच्छी वेब सीरीज आई थी आप हरण तभी हम चलके वह नाव भी दिखाते हैं आपको अपहरण वाली अब यह वह राम जुला और यह है वह नाव यहीं से वह बुला रहा था वहां से वह जा रही थी उस पूल से राम से तुसे वह सीन हम यहां पर डाल देंगे हमें तो जादे अपरण इसलिए पसंद आयो थे क्योंकि वह रिसी केस में और हरिद्वार में शूटिंग हुई इसलिए वह ज्यादे पसंद आये थी और यह राम जुला से होते हुए लोग आ रहा हैं और यह रास्ता जाता है ट्रैकिंग के लिए और रिवर राफ्टिंग के लिए यहां से पंद्रा किलिमेटर दूर आपको पहाड़ीयों पे लेके जाएंगे ऐसे लेके आते हैं और रिवर राफ्टिंग इसारी नावे रुखती हैं, कभी तो एक्सिडेंट भी हो जाता है चलके हम थोखाक्थ से गंगा जी को दिखाते हैं और काफ오 रिशी केस से पत्रीली हैं क्योंकि ये पहाड़ों से गंगा जी जातीहैं हैं और रिशी केस से मैदान पकड़ घृ ओन रहे हैं रिवर राफ्टिंग करते हुए आते हैं यहां पर आकर स्लो हो जाते हैं लेकिन जब पहाड़ों से आते हैं तो पहाड़ों से बहुत ही स्पीड्स आते हैं तो रिशी केस का काफ़ी खुब्सूरत न जा रहा है और बहुत सी मूवियों की यहां पर सुटिंग हुई है रिशी केस में और हरिद्वार में तो हमने अब हरड अभी रिसेंटली देखा था तो हमें याद आ गया तो हमने सुचा अपको भी दिखा देते हैं और जब वो कि अब भी जानी पहचानी है और सुटिंग लोकेशन के लिए बेस्ट है यह देखिए यह सुरज मुखी के छोटे वाले फूल है किते खुब सुरत लग रहा है वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं अच्छा लगा हो तो लाइक करें और प्लीज चैनल को सब्सक् कि जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद है